सो what is up guys, कैसे हैं आप सभी लोग? तो अभी आज की स्टोरी में बात करने वाले हैं kia carens के एक्स लाइन के बारे में, जो कि लॉन्च कर दिया है किया की तरफ से। सारे के सारे प्राइसेस इस गाड़ी के हमारे पास आ चुके हैं। बात करेंगे इसके इंटीरियर की, एक्सटीरियर की, इसके प्राइसेस के बारे में, साथ ही साथ इसके इंजन ऑप्शंस के बारे में। तो भाई देखते हैं क्या क्या चेंजेस इस गाड़ी में करे गए हैं। बात करता हूँ carens के एक्स लाइन की, तो ये हमें top end luxury plus variant में देखने के लिए मिल जाता है और दोनों ही अंदर और बाहर बहुत सारे चेंजेस करे गए हैं। बाहर की बात करता हूँ तो इस गाड़ी में हमें मैट ग्रेफाइट कलर देखने के लिए मिल जाता है, साथ ही साथ ग्लॉस ब्लैक फिनिश में हमें radiator grille, front bumper, rear bumper, ORVM, rear skid plate और साइड डोर गार्निश देखने के लिए मिलते हैं। किया अब इस गाड़ी के साथ हमें 16 इंच के डुअल टोन अलॉय व्हील्स देने वाली है, साथ ही साथ सिल्वर ब्लैक कैलिपर्स हमें carens की एक्स लाइन में देखने के लिए मिलेंगे। अब अपडेट्स की बात करते हैं अंदर की, तो इस गाड़ी में हमें dual tone splendid sage green और ब्लैक अपहोल्स्ट्री देखने के लिए मिल जाती है। साथ ही साथ रियर सीट में एंटरटेनमेंट पैकेज भी देखने के लिए मिलेगा, जो कि लेफ्ट रियर पैसेंजर के पास रहेगा। ग्रीन सीट्स रहने वाली है, जिसमें ऑरेंज कॉन्ट्रास्ट स्टिचिंग देखने के लिए मिल जाएगी। ब्लैक स्टीयरिंग व्हील कवर, उसमें भी हमें ऑरेंज स्टिचिंग देखने के लिए मिल जाएगी और गियर लीवर पे भी हमें ऑरेंज स्टिचिंग देखने के लिए मिलेगी। बात करते हैं एंटरटेनमेंट पैकेज की, तो इसमें हमें स्क्रीन देखने के लिए मिलेगी जो कि फोन ऐप से कंट्रोल की जा सकती है। साथ ही साथ फीचर्स देखने के लिए मिलेंगे जैसे कि स्क्रीन मिररिंग, पॉडकास्ट और बहुत सारे एंटरटेनमेंट ऐप। एक्स लाइन हमें 6 सीट कॉन्फ़िगरेशन में प्रोवाइड की जाएगी। बात करते हैं इसके इंजन अपडेट्स के बारे में, तो kia carens X-LINE में हमें same 1.5 litre turbo petrol engine और साथ ही साथ 1.5 लीटर डीजल इंजन देखने के लिए मिल जाएगा। 1.5 लीटर टर्बो पेट्रोल इंजन 160 PS की पावर और 253 न्यूटन मीटर टॉर्क प्रोड्यूस करता है। साथ ही साथ 1.5 लीटर का diesel engine 116 PS of power and 250 newton metre of torque produce करता है। बात करते हैं पेट्रोल मोटर की, तो वो हमें 7 स्पीड डीसीटी गियरबॉक्स के साथ देखने के लिए मिलेगा और डीजल इंजन हमें 6 स्पीड ऑटोमेटिक के साथ देखने के लिए मिलेगा। बात करते हैं इसके प्राइसेस के बारे में, तो kia carens में लग्जरी प्लस डीसीटी 6 सीटर हमें ऑलरेडी देखने के लिए मिलता है जो कि 18.4 लाख रुपीस का है। अब इसमें हमें kia carens X line DCT देखने के लिए मिलेगा जो कि 18.95 लाख रुपीस का पड़ेगा। साथ ही साथ kia carens का हमें luxury plus diesel automatic 6 seater देखने के लिए मिलता था जिसका प्राइस था 18.95। अब हमें उसके साथ साथ kia carens का एक्स लाइन डीजल ऑटोमेटिक भी देखने के लिए मिलेगा जिसका प्राइस रखा गया है 19.45 लाख रुपीस। सारे के सारे प्राइसेस एक्स शोरूम में है। सर आप लोग नीचे कमेंट करके जल्दी से बता दो कि क्या आप इस गाड़ी का वेट कर रहे हो, क्या लेने की सोच रहे हो यार, जल्दी से कमेंट करके बताओ कैसे प्राइसेस लगे इस गाड़ी के। तो चलो यार आज की वीडियो के लिए बस इतना ही और मैं आप लोगों से मिलूंगा अगली वीडियो में।